नमस्कार, हिंदी कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्यारे बच्चों, आपकी सेट टू की परीक्षा का समय आ गया है। आपकी सेट टू की परीक्षा या तो नवंबर के अंतिम सप्ताह में होगी या फिर दिसंबर के प्रथम सप्ताह में। तो तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए। प्रारूप आपका वही होगा जो सेट वन का था। कुल बीस अंक की आपकी परीक्षा होगी, जिसके लिए आपको साठ मिनट का समय दिया जाएगा। पांच बहुविकल्पीय प्रश्न पांच अंक के, पांच वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो कि पांच अंक के होंगे, दो अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न, दो दो अंक के दो प्रश्न, कुल चार अंक के, और इसके बाद दो अंक के लघु उत्तरात्मक प्रश्न जो कि तीन तीन अंक के होंगे, कुल छह अंक के। अब इससे संबंधित हम पाठ्यक्रम देखते हैं। कक्षा नौवीं से प्रारंभ करते हैं। सेट टू का कक्षा नौवीं का पाठ्यक्रम देखिए। क्षितिज के काव्य खंड से चंद्र कहना से लौटती बेर कविता है। क्षितिज के गद्य खंड से नाना साहब की पुत्री देवी मैना को भस्म कर दिया गया और प्रेमचंद के फटे जूते। कृति का पाठ से माटी वाली और दूसरा अध्याय है किस तरह आखिरकार मैं हिंदी में आया। व्याकरण में भाषा, हिंदी का मानक रूप, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द और अनेकार्थी शब्द। इसके बाद कक्षा दसवीं का पाठ्यक्रम देखिए। क्षितिज काव्यखंड से यह दंतुरित मुस्कान और फसल। एक और कविता है छाया मत छूना। क्षितिज के गद्य खंड से स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन। दूसरा अध्याय है नौबत खाने में इबादत। कृतिका से भी दो अध्याय लिए गए हैं। पहला है यही ठैया झुलनी हेरानी हो रामा और दूसरा अध्याय मैं क्यों लिखता हूँ। व्याकरण में देखिए संधि, जिसमें स्वर संधि, व्यंजन संधि व विसर्ग संधि, उपसर्ग, प्रत्यय और वाच्य। कक्षा ग्यारहवीं का पाठ्यक्रम देखिए। आरोह काव्यखंड से गजल, साय में धूप, हे भूख मत मचल और हे मेरे जूही के फूल जैसे ईश्वर। आरोह गद्य खंड से स्पीति में बारिश, रजनी और जामुन का पेड़। वितान से आलो अंधारी अध्याय है। अभिव्यक्ति और माध्यम से कार्यालय लेखन और प्रक्रिया। इसके बाद कक्षा बारहवीं, आरोह काव्यखंड से दो कविताएं हैं, एक है बादल राग और दूसरी है लक्ष्मण मूर्छा और राम का विलाप। आरोह गद्य खंड से चार्ली चैपलिन यानी हम सब, नमक, शिरीष के फूल। वितान से है अतीत में दबे पांव और एन फ्रैंक डायरी के पन्ने। व्याकरण में संधि, वही तीनों भाग, स्वर संधि, व्यंजन संधि व विसर्ग संधि और अभिव्यक्ति और माध्यम में है कैसे बनता है रेडियो नाटक। यहाँ पर हमने सेट टू का पाठ्यक्रम देखा, कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक का। आशा है आपने इसे अपने उत्तर पुस्तिका में उतार लिया होगा। जल्दी ही आपके साथ हाजिर होते हैं एक नए सैंपल पेपर के साथ, सैंपल पेपर की सीरीज के साथ नौवीं से बारहवीं तक।
मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।